गुड मार्निंग स्टुडेंट्स, स्कूल दी चैनल, लर्नार जी एसस बुहा दे, एक वार फिर तो अड़ा स्वागत है, अज असीं, 10 प्लस 2 दे, यूनेट वान दे चैप्टर नमबर वन, रिप्रोड़क्शन दे अर्गनिजम दा लास्ट टॉपिक डिस्कुस करना है, इ इने भी स्टुडेंट्स, इस वीडियो देख रहे है, स्कूल दे यूट्यूब चैनल ले जड़े हुए है, उच गुछ दे, बोहत स्कूल दे स्टुडेंट्स है, जां किसे भी हो स्कूल दे स्टुडेंट्स ने, जो इहें ऑनलाइन टैस्ट देना चाऊंदे है, ता इस इस लेक्चर दे विच देते हुए मेरे वाट्सेप नंबर 98145 58084 ते कंटेक्ट करन। ते उननों आनलाइन टेस्ट दा लिंक पेज दता जाओगा। सो चैप्टर खत्म हों तो बाच सारे स्टूरेंट्स ओ लिंक मेरे तो लहके उस दा टेस्ट जरूर देन। सब्सक्राइब करते हैं चैप्टर नंबर 1 डालास टॉपिक वेजी टेटिव प्रॉपिगेशन इन प्लांट्स पैःग देर्थोर विजी टेटिव प्रॉपिगेशन इन प्लांट्स टॉपेक असी अल्रेडी एक लेक्टर इस दर ले चुके हैं इस दी विच में तो अनुदस्यासी की वेजटेटी प्रॉप्लिकेशन दे दो मेथड ने ने नेचरल मेथड एंड आर्टिफिशल मेथड नेचरल मेथड से विच असी गल कीती है कि हो सकते है थूप स्टैमट लीवज जांग कुछ कहा स्थे स्टैयल स्टवच्ट्चर रो सकते है सारे है थूप बॉट लीवज इस सटॉडई कर चुके है ना ली कुछ स्टैयल स्टैयल स्टैम्स रॉटस्टिव है दोनों कीते हैं षो कोई असी स्टार्ट करने है अपना आज दा टॉपिक आटिफिशल वेगेटिव प्रॉप्रिगेशन utos are artificial वेगेटिव प्रॉप्रिगेशन है जिस तरह मीता से सही तो कोँछ की मैध्र धर से राइनलेन डेर Two रोई है artificial as it is very clear from the name के human interference नल होएगी so it is the type of plant reproduction that involves human intervention इस से बिच बटा असी अक्सरी जड़ा cutting layering इस तरह निये techniques देख देख देए हैं so जैसी दूसरी बटा गल करिए के जिनने भी अपने plant नो ग्रू करन वाले ने जा horticulturist है गे ने वो सारे इनना methods नो यूज कर रहे है artificial vegetative propagation नो यूज कर रहे है किसले यूज कर रहे है plants दी propagation as well as एहो जे plants produce करन दे लिए जिनना को ले desirable properties ने desirable qualities ने जेडिया qualities दी असीन desire कर दे हैं के plant को ले qualities होनी है चाहिए दियाने ता उनना plants नो produce करन दे ले जेसी artificial means of vegetative propagation यूज कर दे है जेसी simple growth दी कल करी के plants नो grow करना है plants दा number increase करना है propagation करना है ता बटा natural methods दे जस्तरा में गल कीती है के टूबर्स हैगे है पटैटो दी टूबर्स हैगे हुन जे पटैटो दे टूबर्स naturally कर रहे है ग्रोव तक कि यसी उसनों artificial use नहीं कर सकते है बिलकुल कर सकते है अग्रिकल्चिस ने उसे प्रैक्टिस नो यूज कर दे है ता उनना पटैटो दे टूबर्स मूल है उनना तो पटैटो दे प्लांट्स ग्रोव कर दे है similarly जिस तरह जी गल की दिए के unfavorable conditions दे विचे राइजोम जिंजर दा उग्रोव नहीं कर रहा है बड़ फेबरेबल conditions दे विचा कि उस तो प्लांट्स ग्रोव कर जन दे है ता उनना प्रापरटीज नो फिर अपने लिए भी दा यूज कर सकते है सजो राइजोम जिड़े हैगे ने उनना वी ऐसी आर्टिफिली यूज कर सब्सेत है कॉंब्स अ बनाना उननå भी आःक्रिफिली यूज कर सब्सेत है मिंट्शनी मिंट्टी ग्रोव यूज कर सकती है उननों जिक विखर सकने या ये कुछक मैथड्स जड़े नैचरल से अन्हों उसी आर्टिक्षिली भी उसकर साथ दे हैं बट बिसाइड देस कुछक साथे कोले स्पेशल मैथड्स है गए है जड़े सिर्फ सिर्फ आर्टिक्षिली की ते जन्दे है उनना देविच साथे कोले cutting, layering, grafting, tissue culture ए चार टक्नीक्स असी discuss करनी है अपना बड़ा शोटा लेक्चर है, बड़ा शोटा टापिक है सब तो पहला सीगाल कर दें है, cutting सी cutting की है? cutting किसे भी plant दा कोई part है कहा है कोई small part है, that may be the part of stem, that may be the part of leaf, that may be the part of root जिसनों सी use कर सकते हैं, उस part नो main plant तो cut करना है main plant तो cut करके, अलगे तो सी soil देविच उगरो कर देना है तो उस तो नमा plant produce होजेगा सो एक बड़ा simple method है, आम तोरते सी इसनों कलम लगाऊना टक्नीक कैद नहीं है तो सी कलम की दी लगाऊने है, जि मैं examples ही कल करी है, इस रोज दी कलम आम ही सुने है कि गलाब नहीं कलमा लगाऊने है, तो कलम की है, कलम actually cutting है तो कि एक main plant ता part है, रोज दी एक main plant ता part है जिस plant नो सी cut करके, जिस तरह diagram देविच दिखाया हुए है इस नो सी cut कर लेना है, cut करके इस नो अलग तो grow कर देना है जिड़ा part grow कीता जा रहे है, this part is called cutting एक cutting grow हो रही है, कुछ दिना तो बाद चे इस ने थे roots जिडियें develop कर लेनी है तो इह plant जिड़ा है, आप बाद ग्रो कर जेगा सो इन दिस वे इस इड़ा नमे plant produce कर सकते हैं, एक पहला वले plant तो सम्टाइम्स की होंदा है कि जड़ी stem दी cutting लें जान दी है उस स्टेम दी cutting लेके उसनो hormones देना हो ट्रीट भी कीता जान दा है तो इस तो बाद दे विच उसनों ग्रो करता है, जान होर्मोजनाल ट्रीटमेंट क्या हो देना है सो देट वो प्रॉपरली रूट्स डवेल्प कर सके सो इग्जाम्पल्स की है, ग्रेप से विच इस तरह होंदा है अंगूरा दे जडु इस लगाँने हो से energy, sugar दे में विच ठुने है शुगर ऐन दे में विच होन दे र्ोज दे में बोगणवीया दे में चारो एक्चम्पल्स और जाव्कि नहीं बढ़ीयों common examples नहीं ही है through leaves so जैसे वो लीव दा part artificially cut करके ग्रो कराएंगे तो ओभी cutting होगी ना क्योंग इसी main part तो cut करता main plant तो then उसनों grow कीता है उदे तो भी plants यड़े यह develop हो सकते हैं so root cuttings हो सकते हैं tamarind दी example है गिये जिदे विच root cuttings हो दिए हैं so एस सब तो पहली technique सी जेडी technique नूँसी बोल दें cutting होना सी next technique दी गल कर दें next है साधे को ले grafting so grafting grafting डिसकस करने तो पहला पहला गल कर दें layering दी yes layering layering की है layering दे विच एक main plant है उस main plant नूँसी cut नी कीता उस दी लोएस्ट ब्रांच है की है उस प्रांच नो सी ले आई नीचे ते थोड़ा जै उसनों इंजडर करके उस दे इते cut लगा के ऐसे उस प्रांट ते पार मिश इंजडर पार है गया गया उस इंजर पार नो यह नीचे अर्ध दे विचंडर है का अर्थे विच स्वाइल दे विच रख खैसी ओस तो रूट्स ड्वेल्प हो जण गिया ति जड़ी है इस तो रूट्स ड्वेल्प हो गया अपरवर्ड प्लांट ग्रो कर रहे है ता हो नसी टाइम है का जदो इसनों में पालांट तो डिटैच करांगे इन्धा मतलब में प्लांट तो डिटैच कर दोंगी ता जंद है जदो ओ प्लांट जड़ा ग्रो कर चुक ए है ता यह टक्निक की है मांट लेरिंग मैं तो दासती जैसी एर लेरिंग दी गल करिए एर लेरिंग भी इस तरीके नली प्रफॉर्म कीती जांदी यह बस की है सिर्फ उन्हा प्लाट से विच होएगी जड़े प्लाट से ब्रांच जड़ी है एंडिंगा ज़्यादा डाउन नहीं होंदी है कि असी उसमेड़ा है अर्थ देविच रख सकी इट मींज जड़े श्रब्स होणगे जड़े ट्रीज होणगे उन्हा दिया ब्रांच जड़ी है ग्राउंड तो काफी हाइट ते होणगी है उसकेस देविच पर असी मांट लेरिंग नहीं करांगे उत्थे असी करांगे एर एर लेरिंग देविच की होंदा है एक की जड़ी ब्रांच हैगी है स्पोज अपने कुले है कर रही है में जड़ी ब्रांच रान कर रही है असी इत्थों इस दा एन्नाक पार्ट जड़ा बार्क हैगी औहों रमूव कर दांगे जो दो बार्क रमूव कर दांगे तो स्ट्रक्चिर मंजेगा इस तरह अंदर है कि अपने पोर्षन आगया स्टैम कोछ कर लिया कर लई कावडंग कर लिया थोड़ी हे कॉटन ये सब कुछ मिक्स करके असी एड़ा है कि इस नू कवर करता कवर करन तो बाच असी पॉलिथीन नल इस नू रैप करके ऐस इट इस शड़ता तब पॉलिथीन नल जदो रैप करके शड़ता असी लगपग पंच तो दास दिना बाद जदो असी इस नू उपन करांगे ता असी देखांगे कि इस दे विचडियां रूट्स ड्यवफ हो चुकी है ने जदो रूट्स ड्यवफ हो जड़नेंगे जदो असी इस ब्रांच नू में प्लांट तो डिटाच करतांगे डिटाच करन तो बाच इस नू अर्थ दे विचा के नमी जगाद दे उगाद आगे ता ए जड़ी टकनीक हैगी है एस टकनीक नू उसी बोल दें एर लेरिंग ता ए टकनीक किते यूज हों दी है किड़े प्लांट से विच यूज हो रही है औरेंज हो सकती है लीची प्लांट दे विच हो सकती है ता एह हो जे प्लांट से गेने जिनना दे विच एर लेरिंग कर दे है ते जड़ी इस भी माउंड लेरिंग दी कल कीती है ओधी ए एक्जांपल्स की ने एक ग्रेव वाइन है स्ट्रॉबरी है चैरी है इन्न प्लांट से विच मांट लेरिंग हो सकती है सो बैटा है साड़ी सेकंड टकनीक सी लेरिंग होना सी अपनी next टकनीक दिखल कर दिये है जड़ी है साड़ी कोई ग्राफ्टिंग ग्राफ्टिंग एक बड़ा common method है गाए जिसनू साड़ी जड़ी यूज़ कर रहे हैं इस टकनीक दे विच हुंदा की है grafting दे विच असी दो plant लेने हैं in grafting two plants are used two plants असि यूज़ कर रहे हैं to develop a new plant with combined traits from two parent plants two parent plant हैके ने उनना दोनों parent plant दे characters नों से mix करके एक नमा character बनाना है 2 plant तो एक यसी नमा plant produce कर रहे हैं तो असी जड़े plants ले रहे हैं ओधे विच्छो एकदा तासी लमागे shoot system एकदा सी लमागे root system तो जनली की हुंद है root stock जड़ा है का root वाला portion जड़ा ले आजान दे ओस portion उसी stock ball दे है ते जड़ा shoot वाला portion है that is kind जिस तरह है थे दिखाया हुए था जड़ा है कि अपर portion जड़ा है स्काइन है ते root वाला portion stock है इन्हा दोनों उसी combine कर देना है ते combine करके एक नवा plant बनाना है जनली जड़ा root वाला portion ले आ गया है stock ले गया है एक wild variety of plant तो ले आ जाना है क्योंकि एक wild plants हों दे है those are highly resistant to disease as well as pest ते उन्हा दे एक root system बड़ा बदिया होंदा है क्योंकि लोर portion उस प्लांट दा लमागे जिदे को ले एक well defined root system है जिदे को लेक well developed root system है जिदा soil दे विच्चों water दे minerals absorption बहुत वधिया दरीके नल कर सकता है उस अठे को ले किया गया उस दा असी यड़ा है root system लमागे ते shoot system असी कीदा लमागे अपर portion कीदा लमागे जीदे को ले साठे को ले बहुत वधिया flowers आ रहे है fruit अच्छी quality दे आ रहे है ता असी यों की लमाग system बहुत रूट system बहुत वधिया ड्वैल्प होएगा अच्छी तरह हो water absorb कर सकता है तासी दिसारी मेंगो नुसे टे ग्राफ्ट कर दांगे ते ग्राफ्टिंग नाल साठे को ले कनमा प्लांट आजेगा जे में इते diagram दिवचे दखाया होया है के साठे को ले दो प्लांट ह करें पहला प्लांट जीड़ा है के दिखो एस दी विच्छ फ्लार्स धा बड़ी सोने हाय होई है एस दा शूट system बड़ा वदी है पर एस दा रूट शिस्टम पूरली डवल पड़ें स्मॉल रूट शिष्टम है सुंगो यह रूट शिटम जेड़ा है निचैदा सी इस र बहुत वधिये ड्वेल्प सी तसी की किता एस प्लांट दा स्टॉक ले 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 ते दोना दियुत की करती ग्राफ्टिंग ग्राफ्टिंग करन तो बात दे विच वटाइड़ा है गा अपने पुले की बनगे एक नमा प्लांट सो जमेत ही मैं इसनु डागराम नु द्वारक स्वेरियन करदे है दिस इस प्लांट बान दिस इस प्लांट टू एस दे विच रूट सिस्टम पोर ली ड्यवल पड़ है बट आर्ज फ्लार ने साद है डिजारेबल क्रेक्टर है संनु छाही दे ने दूसरे प्लांट दे हमां गे साज़ी नमांगे कनम है हैं इस चीज कर케 रखांगे डूसरे नट कर सेके टेज़़ा है किला कि आट और criminal सुने प्लांट जम्मां जटो expanded से volume कवरिंग है इस दे बिच क्योंज ने है कि कि ये शारे फ्लांत्स से भीछ पासीवल है कि आसी किसे वी एक प्लांट रूंड किसे वी दूसरे प्लांट दे नड़ अट्याच कर सकतें नहीं इस तरह नियुक्त प्लांट नमांगे ढोला प्लांट्स जिनन देड़ वैसकुलर क lle means enormics कर सके ताय देयर फोर बॉस ऐखी crítos हुं दे केड़ा इस प्लांट दिक इंन्य की एच है ऑगी ताई उस वेस्कुलर के अ शुली मुदूसरे स्टिकन cookies कर सके नहीं यह न सारे next layering है होगी then last technique जड़ी इस दे विच हैगी है this is tissue culture so tissue culture technique की है इस दे विच आसी tissue दी culturing करनी है किसे cells दी tissue दी organ दी न दी इसी culturing करनी है तो tissue culture है वैसे technique बड़ी detail दे विच अपां एक होर chapter अपने को लेगा उस दे विच डिसकस करांगे बैट रहे होएगा कि इस technique नूँ micro propagation दा नाम देए तो फोड़ी फोड़ी cells है गये है किसे भी plant दा कोई part ले लेना है उस पार्ट नूँ लेके जिस तरह है leaf है गया है leaf तक tissue दा sample ले ले आ ते इस नो सी culture medium दे विच पाता जोदो सी culture medium दे विच पाता nutrient medium दे विच पाता आफ्टर few days यह तो एक undifferentiated mass of cells बांजेगा जिड़ाई undifferentiated mass of cell है this is called callus इस तूँ असी फिर बहुत सरे parts दे विच कर लांगे callus is separated into many parts ते असी उसनों अड़ा हैगा एक होर container दे विच ट्रांस्फर कर दांगे जदो ए ग्रो करेगा देन असी इस नूँ अलग-लग test tubes हैगी है नहीं जा अलग-लग containers हैगे नहीं उनना containers दे विच असी इह पार्ट पादना है जिस तरह एह वान हो गया two, three, so इस तो असी अलग-लग जड़िया ले लड़नी है नहीं एक test tube होगी, दो होगी, तिन होगी, चार होगी हाँ, पंच होगी हाँ इनना सारें दे विच असी nutrient medium जड़ा पाया हुए है, then nutrient medium दे विच एड़े कैलस दे सी portion कीते है जदो सी इनना ट्रांसफर करांगे, after few days एड़े तो रूट सिस्टम ते शूट सिस्टम डवेलप होगा, छोटे-छोटे plants जड़े हैगे ने इनना दे विच डवेलप होने इस दे विच बार कर लागे ते इननन उसी अलागे जगा दे ते ग्रो कर लागे, so इस तरीके ना असी कीता की है, असी micro propagation कीती है, parent plant दा, असी बड़ा थोड़ा portion ले आएगा, एक tissue ले आएगा, then असी उसनों ग्रो गीता, जी तो undifferentiated mass of cell बान गया, which is callus, callus नो पार्स कर अलग-लग असी container से विच ट्रांसफर करता, ता नमे plants यड़े produce होगे, इनन new plants नो सी दे नगी ग्रो कर सकते है, so इस अड़ी टेकनीक है, यड़ी टेकनीक दे में थे बड़ा थोड़ा असे इस टेकनीक वारे, योगकि एक लगतो चैप्टरों दे पूरी डिटेल दे विच अपा ही टेकनीक डिस्कस करनी है, इते जस्त इसनों एक वेजटेटरी प्रोपिगेशन दे पॉइंट अफ व्यू तो एक्स्प्लेइन कीता गया है, तहुन यह अपनिया टेकनीक सी गिया, देन लास्त दे विच बटा हैगा, वट इस इंपोर्टेंस वेजटेटरी प्रोपिगेशन और जैनेटीकली सिमिलर एंट कॉंसिटर्ण डे युनिफॉर्म पॉपॉपॉलेशन विच इस कॉल्ड कलों, मीन्स अटेकले वीरियाशन नहीं आया, जड़े साटेकले वेजटेटरी प्रोपिगेशन दे प्रोपिगेशन दे प्रोपिगेशन और पर्वेस एप्रिकेबल नहीं है ड़ैन पॉत सरे प्लांटे से हजे हंदे ने जिनना कोले सेक्शल रिप्रोडेक्शन दीपावर नहीं हंदी यह सेक्शलीवी नहीं कर सकते जहाद लॉंग लॉंग दॉर्मेंट पीरिड हुंदे सीट प्रDavid वे हंदे सीट्थ शेडcommand ॉर्म सिक्सेस्फुल है गी है दन बहुत सरे फ्रूट वाले ट्रीज है जिमें बनाना पाइनेपल है इनना दे सीड्स भी वाइबल नहीं हुंदे सो ही गालागी दूब गुलास चीड़ा कॉमन ग्रास आ गया है इस दी एक्जामपल आ गी सो जहांके इन्हाँ दे बिचस्प्रिक टुणि थे है ताक डूण दिया तानसी उन्हा दे बिच स्प्रिकशन करनी है रिपॉडउक्शन करनी है ता सी वेज़ुटित्व प्रॉक्शन ही यूज करांगे यह बड़ी रेपड हैगी है, क्रेक्टर्स अच्छे प्रडूस हो सकती है, वारिस फिर प्लांट अच्छे प्रडूस कर सकती है, सो देन एक ग्राफ्टिंग वाला पॉइंट जड़ा आगया, इट हेल्पस इन गेटिंग एन एकनोमिकली important plant having useful characters of two different individuals in a very short time. एक सिंगल प्लांट दे विच असीड़ है, गने characters जड़े हैं लेके आ सकने है, तो दिस अबाट अबड़ा अप्टर आगया, वेच जड़ा है, So dear students, असी अपना यह चैप्टर वां जड़ा है, इस दे वीच कम्प्लीट कर ले है, इस दा जो portion sexual reproduction दे चैप्टर दे विच थोड़ा दिता हुए है इस जमें ही है सी अपना chapter second एंजो स्पाम्म जे विच रिप्रड़क्शन जड़ी है इस sexual reproduction in flooring plants ओस ही चैप्टर करांगे start ओस दे विच ही हो cover हो जाना है इस चैप्टर दे विच जिनने भी questions बांदे हो तो ordinary discuss कीते जानगे पर तुसे सारे students school दे इस channel learner GSS बोहा देना जोड़े रहो ता उन्हों लगातार वीडियोज ओन दिया रही है सो students हो चहेदी मैं एक वार फेर कहा रहे हैं कि चहेदी वो बोहा स्कूल देने या किसे भी स्कूल दे students है कि जड़े YouTube channel देतरू जुड़े वही है वो सारे students इस chapter देना लेटर टेस्ट देना जाओंदे है ता इत्थे screen देते होए मेरे WhatsApp नमबर देते मेंना contact करन उननों online टेस्ट दिंक सेंड करता जाओगा तांके सारे students कार वेठे ही इस दी त्यारी अपने paper दी त्यारी नीरो प्लस टू दी क्लास है इस दी त्यारी कर देना है Thank you, thank you very much